राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे एक ऐसे पक्षी के बारे में जिसका दिखना होता है बेहद शुभ। ज्योतिष में पशु पक्षियों को शुभ और अशुभ शगुन के तौर पर देखा जाता है। यूँ तो कोई भी पशु या पक्षी कभी भी नजर आ जाता है, लेकिन अगर ज्योतिष की नज़र से देखा जाए तो इनका दिखना आने वाले कल की ओर इशारा करता है। आज हम बात करने जा रहे हैं नीलकंठ के बारे में। नीलकंठ को भगवान शिव का रूप माना जाता है। शगुन शास्त्र में नीलकंठ का दिखना बहुत शुभ माना जाता है। आज हम आपको बताएँगे नीलकंठ का दिखना किस बात का संकेत माना जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। शगुन शास्त्र के मुताबिक यदि अविवाहित कन्या को नीलकंठ उसके शरीर की दाईं ओर उड़ता हुआ दिखाई दे तो यह इस बात का संकेत है कि उसकी शादी जल्द हो सकती है। वहीं दूसरी ओर अगर नीलकंठ बाईं ओर उड़ता हुआ दिखाई दे तो ऐसा माना जाता है कि ऐसी लड़कियों को उनकी बात मानने वाले पति ही मिलते हैं। अगर किसी कन्या को उसकी पीठ के पीछे नीलकंठ बैठा दिखाई दे तो ऐसा माना जाता है उसका रिश्ता टूट सकता है। वहीं अगर नीलकंठ आपको सामने नजर आए तो ऐसा माना जाता है कि उस कन्या की इच्छाएँ जल्दी पूरी होने वाली हैं। वहीं अगर आपको नीलकंठ किसी लकड़ी पर बैठा हुआ दिखाई दे तो ऐसा माना जाता है कि आपके पार्टनर के साथ आपके अतरंग संबंध बढ़ सकते हैं और आप रिश्ते में काफी आगे बढ़ सकती हैं। शगुन शास्त्र के अनुसार अगर आपके हिस्से में नीलकंठ का खाया हुआ फल आ जाए तो ऐसा माना जाता है कि आपने अपने लिए जो भी मांगा है वह आपको मिल जाएगा, यानी आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी, चाहे लड़का हो या लड़की। आपको अपने जीवन में गुड लक के साथ साथ तरक्की और सुखद वैवाहिक जीवन की प्राप्ति होगी। ऐसा माना जाता है अगर किसी पुरुष को नीलकंठ के दर्शन हो जाए तो यह उसके लिए विजय का प्रतीक माना जाता है। अगर आपके शरीर के दाईं ओर नीलकंठ उड़ता हुआ दिखे तो ऐसा माना जाता है आप जिस प्रोजेक्ट पर इस वक्त काम कर रहे हैं उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी, दुश्मनों पर आपकी विजय प्राप्त होगी। वहीं अगर आपको पीठ के पीछे नीलकंठ दिख जाए तो ऐसा माना जाता है यह असफलता और दुख को दर्शाता है, यानी वह काम बनते बनते बिगड़ जाता है। प्रातःकाल यदि सबसे पहले नीलकंठ के दर्शन हो जाएं तो समझो यह भगवान शिव की के दर्शन हो गए हैं, क्योंकि नीलकंठ को भगवान भगवान शिव का रूप माना जाता है। यात्रा के समय इसके दर्शन किए जाएं तो यात्रा के शुभ होने के संकेत हैं। विशेष तौर पर महाशिवरात्रि के समय पर नीलकंठ के दर्शन को शुभ माना जाता है। यात्रा करते समय किसी व्यक्ति के दाहिनी ओर नीलकंठ और कौवा दोनों उड़ रहे हों तो नीलकंठ से कौवा आगे निकल जाए तो उस यात्री को धन की हानि और पराजय देखनी पड़ती है। इसके उलट यदि नीलकंठ कौवे से आगे निकल जाए तो यात्रा सफल होती है और यात्री को धन लाभ होता है। यात्रा करते समय किसी व्यक्ति के सामने आकर नीलकंठ बोलता है तो उस यात्री के अनेक जो विघ्न हैं उनका सामना उसको करना पड़ता है। यदि वह शांत स्वर में आवाज करे तो उत्तम फल की प्राप्ति होती है। नीलकंठ एक ऐसा पक्षी है जिसके बारे में सभी जानते हैं। उसके द्वारा किए गए शगुन को सटीक समझा जाता है। जैसे कोई व्यक्ति यात्रा कर रहा हो, उसके दाहिनी ओर नीलकंठ दिख जाए तो उसका शब्द सुनाई दे तो उसकी यात्रा सदैव उत्तम फल देने वाली होती है। नीलकंठ का देखना हमेशा शुभ ही होता है, क्योंकि जहाँ भी नीलकंठ दिखे उसे हाथ जोड़कर प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि इसे भगवान शिव का रूप माना जाता है, क्योंकि भगवान शिव का एक नाम भी नीलकंठ है। जब उन्होंने हलाहल जब उन्होंने हलाहल पिया था तो उनके गले का रंग नीला पड़ गया था, जिसे उन्हें नीलकंठ कहा जाता है।